नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel homeopathy cure all में स्वागत है। आज हम बात करेंगे typhoid फीवर के बारे में। टायफॉइड बुखार, typhoid फीवर। टायफॉइड बुखार क्या है? टायफॉइड बुखार एक गैस्ट्रोइंटेस्टिनल इन्फेक्शन है जो साल्मोनेला टाइफी के कारण होता है। टायफॉइड होने पर तेज बुखार, डायरिया और उल्टी मुख्य रूप से होता है। दूषित पानी या भोजन के जरिए इस बैक्टीरियल इन्फेक्शन के होने की संभावना काफी हद तक बढ़ जाती है। एस टाइफी मुंह के जरिए आपकी आंतों में प्रवेश करके वहां लगभग एक से तीन सप्ताह तक रहता है। उसके बाद आंतों की दीवार, इंटेस्टिनल वॉल के जरिए आपके रक्त प्रवाह में प्रवेश कर जाता है। खूने से ये टाइफॉइड बैक्टीरिया अन्य ऊतकों, टिश्यूज और अंगों, ऑर्गन्स में फैलकर कोशिकाओं के अंदर छिप जाता है, जिसका पता आपकी प्रतिरक्षा कोशिकाएं, इम्यून सेल्स भी नहीं लगा पाती हैं। टायफॉइड के लक्षण, सिम्पटम्स ऑफ टायफॉइड। टायफॉइड के रोगियों को बैक्टीरिया के संपर्क में आने के लगभग एक से तीन सप्ताह बाद लक्षण दिखाई देते हैं। गंभीरता के आधार पर रोग की अवधि तीन से चार सप्ताह तक भी हो सकती है। सामान्य इंक्यूबेशन समय सात से चौदह दिन है। टायफॉइड के कुछ प्रमुख लक्षण इस प्रकार हैं। सिरदर्द, कब्ज या डायरिया, तेज बुखार एक सौ तीन डिग्री फ़ारेनहाइट, भूख ना लगना, लिवर और स्प्लीन का बढ़ जाना, सीने पर लाल रंग के निशान, थकान, ठंड लगना, दर्द और कमजोरी महसूस होना, पेट में दर्द। टायफॉइड के कारण, कॉजेस ऑफ टायफॉइड। टायफॉइड बुखार तब होता है जब कोई व्यक्ति ऐसे खाद्य पदार्थों और पानी का सेवन करता है जिसमें एस टाइफी बैक्टीरिया की मात्रा बहुत अधिक होती है। इसके अलावा एक टाइफाइड रोगी के मल, स्टूल से उसके चारों तरफ होने वाली पानी की आपूर्ति भी दूषित हो सकती है। इसके बदले में मरीज के चारों तरफ होने वाला फूड सप्लाई चेन भी दूषित हो सकता है। टायफॉइड का निदान, डायग्नोसिस ऑफ टायफॉइड। यदि आपके लक्षणों को देखने के बाद डॉक्टर को लगेगा कि यह टायफॉइड हो सकता है तो वह कुछ टेस्ट करवाने के लिए बोल सकता है। साल्मोनेला टाइफी आपके शरीर में मौजूद है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए ब्लड, स्टूल, यूरिन कल्चर या बोन मैरो टेस्ट करवाना पड़ सकता है। बोन मैरो कल्चर को टाइफाइड बैक्टीरिया के लिए सबसे संवेदनशील टेस्ट माना जाता है। डॉक्टर टाइफॉइड डीएनए और एंटीबॉडीज की जांच के लिए अन्य ब्लड टेस्ट करवाने का सुझाव भी दे सकता है।
टायफॉइड बुखार की होम्योपैथिक दवा homeopathic medicine for typhoid fever. Bryonia alba तीस दो बूंद दिन में तीन बार। कॉल्किकम तीस दो बूंद दिन में तीन बार। रस टॉक्सिकोडेंड्रॉन एक एम तीन खुराक सुबह खाली पेट। टाइफॉइडिनम तीस दो बूंद दिन में तीन बार। बैप्टिसिया क्यू पंद्रह बूंद आधा कप गुनगुना पानी से दिन में तीन बार।